नमस्कार दोस्तों, Arti ki Rasoi में आप लोग को स्वागत है। तो आज मैं जो रेसिपी लेकर आ गई हूँ वो है kadai chiken। तो बहुत सारे फेस्टिवल आने वाले हैं, इसके पहले ही जो लोग खाते हैं वो एक आध बार बना के खा लेते हैं कि फिर बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं, दीपावली, छठ वगैरह, तो फिर नहीं खाएंगे। तो इसलिए मैं भी जैसे दुर्गा पूजा ख़त्म हुआ था तो मैं एक बार चिकन बना ली थी, तो उसी का रेसिपी है। और ये रेसिपी है kadai chiken। मैं kadai chiken कैसे बनाती हूँ चलिए आप लोग को दिखाती हूँ मैं kadai chiken कैसे बनाती हूँ। आप लोग भी जल्दी बना के खा लीजिए, नहीं तो फेस्टिवल आ रहे हैं फिर बहुत दिन बंद रहेगा नॉनवेज खाने वालों के लिए। तो चलिए देखिए, इसके इसके लिए सबसे पहले मैं कढ़ाई गरम कर दे रही हूँ और उसमें मैं सरसों ऑयल डालूंगी। तो चिकन जब भी बनाइए तो सरसों ऑयल में बनाइए, बहुत ही टेस्ट आता है, बिल्कुल ऑथेंटिक टेस्ट आता है। और तो यहाँ पर देखिए मैं 700 ग्राम चिकन के लिए यहाँ पर पाँच मैं प्याज ले ली हूँ और यहाँ पर लहसुन एक जो एक पूरा जो पोट होता है वो छील ली हूँ। यहाँ पर आधा इंच से थोड़ा सा ज़्यादा अदरक अदरक को छील कर और लंबे लंबे लच्छा में काट ली हूँ और चार हरी मिर्च, तेज़पत्ता और जीरा। अभी एक लहसुन का पोट में खड़ा भी ले ली थी। अब यहाँ पर देखिए तेल गरम हो गया था, यहाँ पर जीरा, अदरक, लहसुन और ये लाल मिर्च मैं डाल दी हूँ इसको फ्राई करने, मतलब हल्का ब्राउन होने के लिए, सब जिसे हम लोग फोरन बोलते हैं, बिहारी स्टाइल में सब फोरन बोलते हैं। जब ये हल्का ब्राउन हो जाए तो यहाँ पर जो पांच प्याज काट के रखे हैं, मीडियम साइज के प्याज थे पाँच, और बिल्कुल पतले पतले स्लाइस में इसको काट लीजिएगा। और यहाँ पर मैं तेल में डाल दी हूँ और साथ के साथ नमक भी डाल दी हूँ। तो नमक अभी मैं पूरे चिकन के लिए नहीं डाली हूँ, पूरे रेसिपी के लिए नहीं डाली हूँ, बस प्याज जल्दी से ब्राउन हो जाए और अच्छे से पक जाए इसीलिए नमक डाल दी हूँ। नमक डालने से प्याज अच्छी तरह से ब्राउन हो जाता है और अच्छी तरह से पक जाता है। तो नमक डालकर उसको फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तब तक यहाँ पर देखिए मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट है और इसमें थोड़ा सा जीरा भी डाला हुआ है, इसीलिए आपको कलर थोड़ा सा आप लोग को अलग लग रहा होगा। तो यहाँ पर अदरक, लहसुन और जीरा का पाउडर मैं डाली हूँ, डालकर पेस्ट बना कर मैं ज़्यादातर रख देती हूँ और वही मैं चिकन में भी डाली हूँ कि चिकन में तो अदरक लहसुन पड़ता ही है, जीरा पड़ता ही है, तो मैं वही वाला पेस्ट में दो चम्मच मैं डाली हूँ। और यहाँ को सूखे मसाले हैं जैसे लाल मिर्च, जीरा पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और काली मिर्च, फ्रेश कूटा हुआ काली मिर्च, काली मिर्च इसमें डालिएगा। मैं कोई भी रेसिपी में ज़्यादातर मैं फ्रेश कूटा हुआ ही काली मिर्च डालती हूँ। फ्रेश कूटा हुआ काली मिर्च में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इसीलिए काली मिर्च पहले ही पाउडर बनाकर रखने से अच्छा है कि फ्रेश कूटा हुआ डालिए। तो यहाँ पर बस यही मसाले थे, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और फ्रेश कूटा हुआ काली मिर्च, ये डालकर और पानी डालकर इसको अच्छे से फूलने के लिए तब तक के लिए छोड़ दूँ। तब तक ये फ्राई, प्याज फ्राई हो रहा है जब तक ये फूल जाएगा मसाला, क्योंकि इसमें कुछ सूखे मसाले भी हैं तो अच्छी तरह से फूल जाएंगे मसाले। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि प्याज है हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है, थोड़ा सा इसे अभी और ब्राउन करेंगे क्योंकि अच्छा से ब्राउन हो जाएगा तभी चिकन में kadai chiken का असली टेस्ट आएगा। और देख सकते हैं कि अब यहाँ पर मतलब ये प्याज भी ब्राउन हो गया था ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर जो मसाला मैं तैयार करके रखी थी वो मैं यहाँ पर डाल दी हूँ। और बिल्कुल ये मीडियम गैस पर इसको, फ्लेम पर इसको फ्राई मसाले को फ्राई करना है। ऐसा नहीं कि हाई करके फ्राई कर दिए, तेल छोड़ दिया और चिकन डाल दिए। नहीं, बिल्कुल ही मीडियम फ्लेम पर इसको मतलब पैसेंस के साथ बनाना है। जब भी आप कढ़ाई में चिकन बनाए ना तो बिल्कुल पैसेंस के साथ बनाएँ, हड़बड़ी बिल्कुल भी ना करें। अगर हड़बड़ी कीजिएगा ना तो फिर आ, मतलब ना कढ़ाई का चिकन का असली मज़ा नहीं आएगा, असली स्वाद नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पर मसाला भी भून गया था, तेल छोड़ दिया था। तो अब यहाँ पर चिकन में कुछ भी मिक्स नहीं की थी, बस धोकर हुए रखा हुआ था। तो चिकन डालने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई कर दीजिए, क्योंकि इतने सा, इतने सारे जब चिकन जाते हैं ना तो टेम्परेचर जो होता है कढ़ाई का ना वो बहुत एकदम बिल्कुल लो हो जाता है। और चिकन वैसे भी हाई फ्लेम पर मतलब जब डालते ही हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट भूनना ही चाहिए। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं डाल के कंटिन्यू चलाते हुए इसे चार से पाँच मिनट तक इसको कंटिन्यू और हाई फ्लेम पर इसको मैं भूंजी हूँ। और जब चार से पाँच मिनट हो गया था उसके बाद मैं नमक डाल दी हूँ। नमक डालने से ना अब इसमें चिकन में से ना पानी छोड़ेगा। तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा चिकन मतलब चलाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है क्योंकि पीस पीस होता है ना, और अच्छे से नमक मिक्स करके इसको ढक ढक कर पंद्रह से बीस मिनट तक इसको पकाना है। ऐसे ही बार बार मतलब बीच बीच में हटा कर ढक्कन को चला लेना है और फिर ढक देना है, फिर चलाना है, फिर ढक लेना है। तो देख सकते हैं कि इसमें से पानी छोड़ने लगा है चिकन। तो पानी छोड़ने लगा, इसको सारे पानी को ऐसे ही ढक ढक कर और पका कर मतलब पानी को सुखा देना है। अभी मैं आप लोग देखिए आगे कि मैं कैसे इसके बना बनाती हूँ। तो देख सकते हैं कि मैं बार बार हटा कर ढक्कन इसको चला रही थी, ढक रही थी, हटा रही थी, ढक रही थी। ऐसे करते हुए कम से कम पंद्रह मिनट इसको करना है। उसके बाद जब chicken half fry half cook हो जाए तो यहाँ पर एक टमाटर को कट करके डाल देना है। टमाटर पहले नहीं डालिएगा, नहीं तो चिकन आपका जल्दी नहीं पकेगा। जब हाफ कुक हो जाए तभी टमाटर डालिएगा। आप देख सकते हैं अब टमाटर जब डाल दिए तो इसमें और पानी छोड़ दिया, क्योंकि टमाटर डालने के बाद फिर थोड़ा सा पानी छोड़ता है तो और पानी छोड़ दिया। और ये चिकन ना इतना टेस्टी बनता है ना, इतना टेस्टी बनता है ना कि क्या ही बताऊँ। अब यहाँ पर चलिए देखिए मैं क्या कर रही हूँ। एक मैं थाली ले ली हूँ जो जो थोड़ा सा गड्ढा है। तो ये मेरे पापा का स्टाइल है। जब मेरे पापा चिकन बनाते थे ना तो ऐसे ही बनाते थे। एक जो कटोरा था पापा के पास, फूल का कटोरा था, उस कटोरा में पानी रख के ऊपर से ढक देते थे और पानी भी गर्म हो जाता था और चिकन बहुत ही अच्छा पकता था इसकी वजह से। और वही पानी को फिर चिकन में डालते थे। गर्म पानी चिकन में डालने से ना चिकन भी बहुत अच्छा सॉफ्ट पकता है। ऊपर पानी रखने से ना ऊपर से भी उसको गर्म हीट मिलता है और नीचे से भी हीट मिलता है। तो चिकन बहुत ही अच्छा टेस्ट चिकन में आता है। तो देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये पानी सारा जो भी चिकन पानी छोड़ा था ना, सारा ही सूख गया है। आप इसे यहाँ भी खा सकते हैं, अभी भी खा सकते हैं, लेकिन नहीं, अभी इसे मैं नहीं बना अभी खाऊंगी। अभी इसमें इसे आगे भी इसका प्रोसेस है। देखिए वीडियो का स्किप मत कीजिएगा। और इस तरह से बनाइएगा चिकन ना तो मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट बोलूँगी बहुत ही परफेक्ट बनेगा और घर के कोई भी सदस्य नहीं बोलेगा कि ये चिकन अच्छा नहीं है। फिर आप बार बार इसी तरह चिकन बना के खाइएगा।
तो देख सकते हैं कि जब सारा पानी सूख गया जो चिकन छोड़ा था, बिल्कुल फ्राई हो गया चिकन, तब यहाँ पर जो पानी गर्म करके रखे थे थाली में, वही पानी यहाँ पर डाल दिए हैं। अब देखिए मतलब पानी डालते ही एक उसमें बॉयल आ गया, क्योंकि पानी गर्म था तो इसमें बॉयल आ गया, टेम्परेचर मतलब कढ़ाई का बिल्कुल ही बना रहा हीट। अब यहाँ पर लास्ट में मैं गरम मसाला डालूँ तो मैं एवरेस्ट का ही गरम मसाला मैं ज़्यादातर मतलब रेफर करती हूँ। कोई भी घर में मसाला जो डालती हूँ रेडीमेड तो एवरेस्ट का ही मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। आपको जो भी पसंद होगा वो डाल लीजिएगा और डालकर ढक कर इसको पाँच मिनट के लिए कुक होने दीजिएगा अच्छे तरीके से। देख सकते हैं कि पाँच मिनट बाद मैं जब ढक्कन हटाई तो कितना अच्छा से पक गया था, तेल भी छोड़ दिया था, पानी भी और सूख गया था और बहुत परफेक्ट मतलब जो होना चाहिए एक चिकन ना वैसा बन के तैयार हो गया था। तो आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, जिसके साथ भी खाना है खाइए और मज़ा लीजिए, जल्दी से बना लीजिए, नहीं तो बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए।